नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम बात करेंगे quarter turn belt drive की और belt drive with idler pulley की तो दोनों की हम बात करेंगे देखे quarter turn belt drive क्या होती है? पहले तो हम यह जान लेते हैं belt drive क्या होती है? एक जगा से दूसरी जगा में power transmit करनी है तो अलग-अलग तरह की यह drives होती है तो वह हम देख रहे हैं तो quarter turn क्या है? अब quarter turn belt drive को हम right angle belt drive भी बोलते हैं क्योंकि यह जो नाम है यह आपको पता होना चाहिए तब यह आप इसको समझ पाएंगे right angle belt drive आप इसको बोलेंगे right angle belt drive का है यानि कि मालीच यह एक shaft इस तरह से है और एक shaft जोड़ है बिल्कुल इस तरह पहल जाता है जैसा कि हम नहीं यहाँ प dit 9 कि इसके सामने से वाप सामने प्राइँ के नी ने ले लिएंगे इस्तर में रहेंगा तो राइट एंगल पर तो यह इसंतर से सर्कुलर हो जाएगी दोनों यह फिगर यहीं है. अब राइट एंगल पर रेंग है. अब देखिए, अब यह रोटेट करेगी, जब यह माली जी इसके उपर से बैल्ट आप ले जाते हैं, इस तरह से क्रोस करके इसके उपर, तो जब यह रोटेट करेगी, तो यह इसको भी घुमाएगी. यानि कि जब ये इस तरह से घूमेगी तो ये जो है इस तरह से जब माली जी ये इस तरह से घूमती है जब ये इस तरह से घूमती है तो ये इसको साइट को खीच रही है और इसको घूमा रही है तो ये इस तरह से घूमेगी तो इसको अपनी तरफ खीचेगी बैल्ट को और इसको ऐसे घुमाएगी तो इस तरह से यह जो है मोशन ट्रांस्मिट करने के कामाती है और रोटेट करती है इस तरह से जैसे कि इसमें दिखाई गई है अब यहां पर देखिए अगर हम जो पुली है जो पुली से बचाना चाहते हैं कि यह फिसले ना वैल्ट जो है पुली के ज्यादा रहते हैं तो जो इनके फेस होते हैं पुली के फेस होते हैं जैसे माली जी यह पुली है इस तनाजे यह पुली है तो इनके जो फेस होते हैं वो जो है हम ज्यादा रखते हैं तो यह ज्यादा होंगे कितने ज्यादा होंगे 1.4 B होंगे 1.4 B क्या है width of the belt है यानि क माली जी जो belt है वो इतनी है B है इसकी width है और ये कितने होगे 1.4B ताकि ये जो फीसले ना इसको ज़्यादा रखा जाता है ताकि उतरे ना बार-बार और जो motion है regularly transmit होता रहे तो इस तरह से जो pulley है आप इस तरह से दिखा सकते हैं इसी तरह से इसकी अंदर एक guide police का भी use किया जाता है कहीं जवाँ पर अगर ये काम नहीं करता system तो guide pulley का भी use किया जाता है कि अगर हम इस तरह से अरेज नहीं कर पा रहे तो हम अगर जहां पर reversible motion भी हमें चाहिए यानि कि यहां से यहां यहां से यहां हम transmit करना है reversible भी चाहिए तो guide pulley का use कर लेते हैं तो इस तरह से यह जो है आप यहां पर देख सकते हैं तो guide pulley का use यह देखे यह axis इस तरह से right angle पे guide pulley इस तरह से arrange करके guide pulley का भी use कर लिया जाता है तो हमारा जो main मकसद क्या है कि हमें power code transmit करना है तो यह तो है quarter turn belt drive जिसको right angle belt drive भी बोला जाता है इसी तरह से belt drive with idler pulley अब देखिए belt drive with idler pulley यानि की दो pulleys हैं हमारे पास और हमें एक इस तरह की idler idler pulley का use किया जाता है अब इसका use क्यों किया जाता है वो हम जान लेते हैं आप देखिए कई बार क्या होता है कि इस तरह के shaft है जो parallel है जिस तरह से open belt drive में हमने देखा था कि अगर उनकी बीच में क्या है कि माली ज्यादा ही जोटी pulley है एक pulley ज्यादा ही जोटी है तो ज्यादा ही जोटी है तो यहाँ पे इनका contact नहीं बन पाएगा अच्छी तरह से माली जी एक इतनी बड़ी है एक इतनी चूटी है तो belt जब लगाएंगे तो फीसल में के chances जादा होंगे या इसको यह घुमा नहीं पाएगे तो हम एक ऐसी चीज लगादें जो इसको tight कर दें इसको बिल्कुल tight कर दें तो इस तरह की पुली लगादें idler pulley यानि कि इसका कोई काम नहीं है सिर्फ ये किस काम आ रही है इसको tight करने के लिए तो इसलिए जो idler pulley है इसका use किया जाता है जिससे कि इन दोनों के बीच में एक अच्छा contact बन सके और high velocity को हम transmit कर सके और जो tension है उसको भी हम जितनी चाहे उतनी ले सकते यहां से tight कर सकते हैं इस side को तो दोनों के बीच में contact भी अच्छा हुआ और इस side को tight भी कर सकते हैं तो इसलिए यह idler pulley का use किया जाता है इसी तरह से माले जीए यहां पर driver pulley है और इस तरह कि यह तीन हमारे पास pulley है एक दो तीन pulley है जो बिल्कुल parallel लगी हुई है और इन पर हमें इससे जो है motion transmit करना है अब देखिए यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर यह जो है यह जो है यह भी idler pulley होगी इसी तरह से जो यह है और जो यह है यह भी idler pulley होगी तो इन idler pulley का use करके इन तीनों shaft के पास हम motion को transmit कर सकते हैं यह ऐसे घुमेंगा अब देखिए जब यह इसको खीचेगा तो यह किस तरह से घुमेंगी इस तरह से घुमेंगी तो यहां पर इनका motion आप ध्यान रखिएगा जब यह ऐसे घुमेंगा तो यह ऐसे घुमेंगी और जब यह ऐसे घुमेंगी जब इस तरह जाएगी तो यह इस तरह जाएगी तो इनका जो motion है आप देख सकते हैं और जब इसको यह खीच रही है तो यह इस तरह घुमेंगी और जब इसको खीच रही है तो यह किस तरह घुमेंगी इस तरह भूमेंगी, तो इनका सब का motion है, तो आप ध्यान न कियेगा, कि जो motion है, इस तरह से ये होगा, तो idler pulley का यूज़ किया जाता है, एक side को tight करने के लिए, tension maintain रखने के लिए, contact surface बनाने के लिए, अच्छी तरह से, तो ये था हमारा quarter turn by drive और bell drive with idler pulley, तो thank you वीडियो दे